हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से welcome करते हैं आज के हमारे इस प्रीवियस वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा ICICI Prudential flexi cap fund direct growth के बारे में। इसमें मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि ये जो ICICI Prudential flexi cap fund direct growth पिछले एक महीने, 6 महीने, एक साल या फिर एनुअल रिटर्न क्या दिया है, आज के डेट में इसका एक NAV का प्राइस क्या है, यह कितने स्टार रेटिंग mutual fund है, इसमें मिनिमम SIP amount आप क्या लगा सकते हैं और इसका फंड साइज क्या है। साथ ही साथ मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि इसके अंदर कौन कौन सा स्टॉक लिस्टेड है और अगर आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर कुछ पैसा जमा किए होते तो पिछले 6 महीने, 1 साल, 3 साल के अंदर आपको क्या रिटर्न देखने को मिलता। तो बात कर लेते हैं हम लोग सबसे पहले इसके एक महीने का रिटर्न के ऊपर में। तो एक महीने में जो रिटर्न दिया है वो 3.52% का रिटर्न है। 6 महीने के रिटर्न की बात कर लेते हैं तो 6 महीने में 22.70% का रिटर्न है। एक साल के रिटर्न की बात कर लेते हैं तो एक साल में 35.91% का रिटर्न है। और अगर एनुअल रिटर्न की बात कर लेते हैं तो एनुअल रिटर्न है 20.37% का। हम लोग NAV देखते हैं तो आज के डेट में इसका एक NAV का प्राइस है 16 रुपया 16 पैसा। रेटिंग की बात करते हैं तो इसको किसी प्रकार का रेटिंग नहीं मिला हुआ है। इसमें मिनिमम SIP amount आप 100 रुपया का लगा सकते हैं और इसका जो फंड साइज है वो है 13,742 करोड़ का। अब बात कर लेते हैं, मान लीजिए आप इस म्यूचुअल फंड में 5,000 रुपया पर मंथ जमा किए होते तो 3 महीने में जो आपका पैसा जमा होता वो जमा होता 15,000 रुपया, आपको मिलता 15,568 रुपया। 6 महीने की बात कर लेते हैं तो 6 महीने में जो आपका पैसा जमा होता वो जमा होता 30,000 रुपया, आपको मिलता 33,065 रुपया। एक साल की बात कर लेते हैं तो एक साल में जो आपका पैसा जमा होता है वो जमा होता है 60,000 रुपया, आपको मिलता है 71,971 रुपया। अब बात करते हैं, मान लीजिए आप इस म्यूचुअल फंड के अंदर एक बार में 1 लाख रुपया डाले होते तो 3 महीने में आपका 1 लाख रुपया 1,03,375 रुपया होता। 6 महीने में आपका 1 लाख रुपया 1,10,770 रुपया होता है और एक साल में आपका 1 लाख रुपया 1,35,910 रुपया होता। इसके अंदर होल्डिंग की बात कर लेते हैं तो इसके अंदर जो टोटल स्टॉक लिस्टेड है वो 61 स्टॉक लिस्टेड है। और अगर हम टॉप 10 की बात करते हैं तो टॉप 10 में पहला नाम आता है TVS motor company limited जो ऑटोमोबाइल के क्षेत्र पे है, मारुति सुजुकी इंडिया लिमिटेड जो ऑटोमोबाइल के क्षेत्र पे है, ICICI bank limited जो कि फाइनेंशियल क्षेत्र पे है, अवेन्यू सुपरमार्ट्स लिमिटेड जो सर्विस के क्षेत्र पे है, रिलायंस इंडस्ट्रियल लिमिटेड जो एनर्जी के क्षेत्र पे है, HDFC bank limited जो फाइनेंशियल क्षेत्र पे है, भारती एयरटेल लिमिटेड कम्युनिकेशन के क्षेत्र पे, इंफोसिस लिमिटेड टेक्नोलॉजी के क्षेत्र पे, Larsen and Toubro limited construction के क्षेत्र पे और इथोस लिमिटेड जो कि सर्विस के क्षेत्र पे है। इसकी होल्डिंग एनालिसिस को समझे तो इक्विटी पे है 97.3%, कैश पे है 2.3% और डेबिट पे है 0.4%।
इस इक्विटी को यदि सेक्टर वाइज देखते हैं तो अदर्स में है 25.5, ऑटोमोबाइल पे 22.1, फाइनेंशियल पे 19.5, सर्विस पे 13.9, टेक्नोलॉजी पे 7.3, कंस्ट्रक्शन पे 6.6, एनर्जी पे 5.2। इसकी पीई रेशियो की बात कर लेते हैं। इसका पीई रेशियो है 32.68, पीबी रेशियो है 5.03 का। मिनिमम INVESTMENT अमाउंट की बात कर लेते हैं। यदि आप फर्स्ट टाइम मिनिमम INVESTMENT करना चाहते हैं तो 5,000 से स्टार्ट कर सकते हैं। सेकेंड टाइम आप 1,000 का भी कर सकते हैं। मिनिमम SIP जो आपको इसमें करना होगा वो 100 रुपया का करना होगा। <clears throat> अब रिटर्न रैंक की कैटेगरी हम लोग देखते हैं, रिटर्न एंड रैंक। तो इसका जो फंड रिटर्न है 3 महीने में 14.4 है, 6 महीने में 19.4 है, एक साल में 35.1 है और एनुअल 59.1 है। वहीं इस कैटेगरी का जो एवरेज रिटर्न रहता है एक साल में 33.1 रहता है। रिटर्न रैंक की कैटेगरी पे देखो तो 3 महीने में 32 नंबर पे रैंक करता है, 6 महीने में 14 नंबर पे रैंक करता है और एक साल में ये 28 नंबर पे रैंक करता है। इसके आसपास यदि सिमिलर फंड्स देखें, इसके आसपास सिमिलर फंड्स है JM flexi cap fund direct growth, HDFC flexi cap direct plan growth, Parag Parikh flexi cap fund direct growth, Franklin India flexi cap direct growth, DSP flexi cap fund direct plan growth. तो इसके आसपास इतने सारे इसके सिमिलर फंड्स हैं। इसकी एक्सपेंसिव रेशियो की बात कर लेते हैं तो इसका एक्सपेंसिव रेशियो है 0.66%। और एग्जिट लोड की बात कर लेते हैं, यदि आप 12 महीने के अंदर अपना पैसा रिडीम करते हैं तो 1% का एग्जिट लोड देना होगा। स्टाम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टाम्प ड्यूटी है 0.005%। अब इसकी fund house and investment objects को देखते हैं तो ICICI Prudential mutual fund total asset पे इंडिया पे नंबर 3 पे रैंक करता है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था 12 अक्टूबर 1993 को। इसका टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है 6,71,909 करोड़ का। अब इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग बेसिक नॉलेज और देखते हैं तो ICICI Prudential flexi cap fund direct जो है एक इक्विटी म्यूचुअल फंड है जो कि लॉन्च किया गया है ICICI prudential mutual fund की तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था 12 अक्टूबर 1993 को। रजत चंडक जो है अभी करंट फंड मैनेजर है ICICI Prudential flexi cap fund direct growth का। इस फंड का करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है 6,71,910 करोड़ का और लेटेस्ट NAV 16 रुपया 16 पैसा है। ये म्यूचुअल फंड काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड है। इसमें मिनिमम SIP amount 100 रुपये का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम 5,000 का सेट किया गया है। 12 महीने के अंदर यदि आप अपना पैसा रिडीम करते हैं तो 1% का आपको एग्जिट लोड यहाँ पे देना होगा। तो आज इस वीडियो के अंदर मैंने आपके साथ डिस्कस किया ICICI Prudential flexi cap fund direct growth के बारे में। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।